Hello and very good morning to all of you. स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Success Guru में और मैं Rajat Nagpal Current Affairs का अनदर सेशन लेके आपके सामने हाजिर हूँ। आज है ट्वेल्थ में और आज के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आपके जो हिस्ट्री वाले लेक्चर हैं मिस्टर पंकज सर, उनकी आज मैरिज है, ठीक है, और वो मेरे बचपन के फ्रेंड हैं, चाइल्डहुड फ्रेंड हैं, तो इस वजह से मैं थोड़ा बिजी होने की वजह से आपको वीडियोज़ थोड़ी सी लेट पहुंचा पा रहा हूं, लेकिन मैं प्रॉमिस कर रहा हूं कि आपको वीडियो डेली मिलेगा। तो इतना थोड़ा सा हैंडल टैकल कीजिएगा और जुड़े रहिए। और शुरू करते हैं हम आज का सेशन। और पहला क्वेश्चन आपके सामने है, when is the national technology day celebrated? हमें बताना है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, भारत में टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन इलेवेंथ में। क्या है? ए ऑप्शन इलेवेंथ में। अब ये नेशनल टेक्नोलॉजी डे क्यों मनाया जाता है और इसका थीम क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो हम अगली स्लाइड में डिस्कस करते हैं, ध्यान से देखिएगा। देखो, national technology day observed every year on May eleven, ठीक है। National technology day act as a reminder of India's technological advancement. Notably on this day, India successfully tested Shakti one nuclear missile at the Indian Army's Pokhran test range in Rajasthan. ठीक है, क्या हुआ, सॉरी, हाँ, 1998 में, एक्चुअली 1998 में पोखरण में हमने पहली हमारी न्यूक्लियर मिसाइल टेस्ट की थी सक्सेसफुली, और उस मिसाइल का नाम था शक्ति वन, और वो इलेवेंथ मई को ही की थी। तो उसी की याद में हम हर साल इस डे को मनाते हैं। और साइंस के जितने भी लोग हैं न्यूक्लियर से जुड़े हुए, साइंस से जुड़े हुए, उनको भी हम सल्यूट करते हैं, जो भी टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए हैं, तो उनको मोटिवेट करने के लिए भी इस दिन को मनाया जाता है। अब 1998 में ये राजस्थान में सक्सेसफुली हुआ था और उस समय प्रधानमंत्री थे भारत के अटल बिहारी वाजपेयी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इस बार का टेक्नोलॉजी डे का थीम क्या है? Rebooting the economy through science, technology and research translations, titled restart, ठीक है। Rebooting the economy through science, technology and research translation, restart की फुल फॉर्म है ये, ठीक है। ये थीम है, इसको दो तीन बार पढ़ोगे तो एग्जाम में आप इजीली क्लिक कर पाओगे अगर आया, क्योंकि इतना बड़ा I think theme नहीं आते एग्जाम में। बढ़ते हम अपने आज के सेकंड क्वेश्चन पे, जो है according to the released data which state UT has the lowest infant mortality rate. ठीक है, ये डाटा नीति आयोग ने निकाला है इस बार, और हमें बताना है कि उसके हिसाब से जो नए बच्चे शिशु जन्म लेते हैं सबसे कम मोर्टेलिटी रेट, मृत्यु दर उनकी सबसे कम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन, मध्य प्रदेश। क्या है? Madhya Pradesh. Madhya Pradesh has the lowest infant mortality rate, शिशु मृत्यु दर की वहाँ सबसे कम है संख्या, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब मध्य प्रदेश के बारे में ऑलमोस्ट हम डेली पढ़ते हैं, तो बार बार पढ़ेंगे तो याद रहेगी हर चीज़। ये भारत में मध्य प्रदेश है, रेड कलर में जो हाईलाइटेड है। चीफ मिनिस्टर है वहाँ के शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं लालजी दास टंडन।
नेशनल पार्क है Kanha Bandhav, Kanha national park, Bandhavgarh national park और पेंच नेशनल पार्क, तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। और दो डैम याद रखने हैं मध्य प्रदेश से, Indira Sagar dam and Gandhi Sagar dam, ठीक है। तो इतना इनफ है आपको इस क्वेश्चन से। Let's move to our next question जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ा ही, अ, प्राउड वाली सिचुएशन है हमारे लिए। In whom is Israel named after a street. Israel ने अभी अभी एक सड़क बनाई है और उसमें उसका नाम किसका रखा गया है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। महात्मा गांधी तो ये नहीं है क्योंकि मैंने तस्वीर लगा रखी है, वल्लभ भाई पटेल जी भी नहीं है, हमारे फर्स्ट होम मिनिस्टर थे, सुभाष चंद्र बोस भी नहीं है। तो इसका सही उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जी की ये तस्वीर है और रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर ही अभी अभी इसराइल ने एक स्ट्रीट बनाई है, ठीक है। और क्यों बनाई है? क्योंकि इनका वन फिफ्टी नाइन्थ बर्थ एनिवर्सरी थी, उसी की याद में इसको बन-, मनाया गया है। अब ये रविंद्रनाथ टैगोर क्या थे? ये भारत के बहुत ही महान कवि थे, पोइट थे और इनको नाइनटीन थर्टीन में, उन्नीस सौ तेरह में लिटरेचर का अवार्ड मिला। किसका? लिटरेचर का, जो आज तक एक ही भारतीय को मिला है, और वो थे रविंद्रनाथ टैगोर जी। देखो, in nineteen thirteen he won the prestigious Nobel Prize in literature and till now he is the only poet from India to have done so. अब ये इसराइल ने रखा है तो इसराइल के बारे में देख लेते हैं। ये एक कंट्री मिडल ईस्ट में है, इसकी करेंसी है इजरायली शेकेल, कैपिटल है जेरूसलेम और प्राइम मिनिस्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा, बेंजामिन नेतन नेतन्याहू। क्या है? बेंजामिन नेतन्याहू। तो इतनी डिटेल आपको इस क्वेश्चन से याद रखनी है। हमारा अगला क्वेश्चन है आज का, Road Transport and Highways Minister Nitin Gadkari has set a road construction goal of India for the next two years. हमें बताना है कि हमारे road transport and highway minister हैं जिनका नाम है नितिन गडकरी। एक तो ये क्वेश्चन भी आपको याद हो गया, नितिन गडकरी। एक और चीज़ याद रख लीजिए, M S M E minister भी नितिन गडकरी जी ही हैं। क्या है? M S M E minister भी हमारे नितिन गडकरी जी हैं। उन्होंने अगले दो साल तक का भारत की सड़कों का कितना निर्माण करवाने का लक्ष्य रखा है ये हमें बताना है। नीचे चार ऑप्शन हैं, ये करेंसीज है, मतलब, अ, हमारी अमाउंट है, कितने रुपीज़ की सड़कें बनवाने का प्रो-, अ, टारगेट रखा है। तो इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन, फिफ्टीन लाख करोड़। हमारे नितिन गडकरी जी ने फैसला लिया कि वो अगले आने वाले दो साल में पंद्रह लाख करोड़ रुपए तक की सड़कों का निर्माण कर देंगे भारत में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, बढ़ते हैं जिसपे who wrote the book called Finding Freedom. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमें बताना है फाइंडिंग फ्रीडम नाम की बुक के लेखक कौन है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ए ऑप्शन है ओमिड स्कूबी, बी ऑप्शन है Caroline Durand, D C option है both of the above and D है नन ऑफ the these. इसका सही उत्तर है C option, both of the above. क्या है? Both of the above. Omid Scobie और कैरोलिन डुरैंड ने मिलकर इस किताब को लिखा है। अब ये किताब इंपॉर्टेंट क्यों बनती है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में? क्योंकि ये बनी है प्रिंस हैरी एंड मेघन के ऊपर, ठीक है। अब इन्होंने हालांकि अपनी रॉयल्टी जितनी भी चीज़ें थी छोड़ दी है, त्याग कर दिया है, सेक्रीफाइस कर दिया है, कि ये नॉर्मल लाइफ रहना चाहते हैं, इसलिए इन्होंने दिया है। तो इनकी बायोपिक है जो इन दोनों ने लिखी है। The first biopic on Prince Harry and Meghan Markle's life title Finding Freedom, Harry and Meghan and the making of a modern royal family has been topping the pre order charts. अभी ये अगस्त में आनी है, लेकिन इसकी बुकिंग ऑलरेडी टॉप पे चल रही है, तो इसलिए बुक इंपॉर्टेंट बनती है। दोनों आपको उसके ऑथर्स के नाम लिखने और किस पे है ये बुक, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम अपने आज के सिक्स्थ क्वेश्चन पे जो है, what mission India started from corona to help the Indian Ocean island countries. ठीक है, हमने पूछ रहा है कि कोरोना से प्रभावित होने की वजह से कौन से कौन से देशों में इंडियन ओशियन आइलैंड कंट्रीज़ हैं जो भी आसपास हमारी, जैसे मालदीव्स हो गई, ये आपके सामने मैंने दिखाया है, सेशल्स हो गई, मालदीव्स हो गई, मॉरिशियस हो गई, कोमरो आइलैंड हो गया, मडका सागर हो गया, इनको हेल्प करने के लिए कोरोना की वजह से किस मिशन का हमने स्टार्ट किया है, कौन सा मिशन हमने चलाया है। चार ऑप्शन आपके सामने है। वंदे भारत मिशन, ये हमने कल पढ़ा था, ये तो उसके लिए है जो भी अब्रोड में स्टक्ड हैं इंडियंस हैं, उनको फ़्लाइट पे लेके आना, उसको वंदे भारत मिशन कहा गया है। और इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन, मिशन सागर। क्या है? मिशन सागर। तो इंडियन ओशन आइलैंड कंट्रीज़ की हेल्प के लिए हमने मिशन सागर कैंपेन चलाया है, जिसकी, जिससे उनको हम अ, निकालेंगे अगर वो प्रॉब्लम है, उनको लेकर आएँगे जितने भी इंडियन हैं आसपास की कंट्रीज़ में, आइलैंड कंट्रीज़ में। तो ये चीज़ आपको माइंड में रखनी है। बढ़ते हम अपने आज के नेक्स्ट प्रश्न पे जो है, who has been inducted as a member of advisory council of the fifteenth finance commission. काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है। फाइनेंस कमीशन के बारे में हम थोड़ा पढ़ लेते हैं डिटेल में, सो that आप भूलें ना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है हमारी। फिफ्टींथ फाइनेंस कमिश्नर का हमें बताना है कि मेंबर ऑफ एडवाइजरी काउंसिल अभी अभी किसको चुना गया है। चार ऑप्शन है आपके सामने और तस्वीर भी है। तो ये तस्वीर है आपकी ए ऑप्शन कृष्ण स्वामी कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यम। क्या है? कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यम की ये तस्वीर है और इन्हें ही अभी अभी member of the advisory council of fifteenth finance commission चुना गया है। ठीक है, फाइनेंस कमीशन बेसिकली क्या है? Is a constitutional body formed by the president of India to give suggestions on central state finance relation. केंद्र सरकार और राज्यों के बीच में फाइनेंस एलोकेट कैसे करना है, किसको कितना बजट बनाना है, उसके ये रिपोर्ट तैयार करती है। ठीक है, अब फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरपर्सन कौन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिस्टर एन के सिंह। ये तो आप दिमाग में रख लीजिए, mister N K Singh is the fifteenth finance commissioner chairperson. ठीक है, और ये दो रिपोर्ट सबमिट करेंगे इस बार। ठीक है, अब आपको ये याद भी रखना है कि ये किस आर्टिकल में कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। आर्टिकल 280 में फाइनेंस कमीशन के बारे में डिटेल में बताया गया है। ठीक है, so next question is United Nation declare how much money given to vulnerable countries for COVID nineteen relief. हमें बताना है यूनाइटेड नेशन ने कितने रुपए का पैक, पैकेज देने का फैसला लिया है जितनी भी कंट्रीज़ कोविड नाइन्टीन के लिए वल्नरेबल हैं, जिन पे ज़्यादा इफेक्ट हुआ है और जिनको मदद की ज़रूरत है। तो इसका सही उत्तर है B option 6.7 billion dollar. क्या है? 6.7 बिलियन डॉलर देने का फैसला लिया यूनाइटेड नेशन ने। यूनाइटेड नेशन हम डेली पढ़ते हैं। यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में। हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटरस। डेली पढ़िए, याद रहेगा, एंटोनियो गुटरस। बढ़ते हैं हम अपने आज के नेक्स्ट प्रश्न पे जो है, in which tiger reserve the number of tiger increased from 88 to 96 as compare to दो हज़ार उन्नीस बीस, टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी। पिछले साल की अपेक्षा में इस साल 88 से 96 हो गया टाइगर्स का नंबर। किस टाइगर रिजर्व में भारत की, हमें ये बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, दुधवा जो कि यूपी में है, सुंदरबन जो कि वेस्ट बंगाल में है, और इसका सही आंसर है क्या है? सुंदरबन टाइगर रिजर्व ही इसका सही उत्तर है। और यहाँ पे 88 थे टाइगर, अब 96 हो गए हैं। अब ये सुंदरबन टाइगर रिजर्व कहाँ है? ये है वेस्ट बंगाल में। कहाँ है? वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता। वहाँ के सीएम है ममता बनर्जी और वहाँ के गवर्नर का नाम याद रख लीजिए जगदीप धनखड़। क्या है? जगदीप धनखड़। ये आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। तो गाइज ये थे आज के 9 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और आज का क्वेश्चन आपके लिए है, who was the first Indian governor of RBI? RBI के पहले भारतीय गवर्नर बनने वाले का आपका नाम मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। और जो कल क्वेश्चन पूछा था सऊदी अरेबिया की करेंसी, बहुत ही लोगों ने सही उत्तर दिया रियाल। और एक क्वेश्चन और था कि कौन सा लार्जेस्ट ऑर्गन है इंटरनल बॉडी का, तो उसका भी बड़े लोगों ने सही उत्तर दिया जो है अ, हमारा लीवर। और अगर एक्सटर्नल ऑर्गन पूछे तो वो है स्किन। ठीक है, तो ये चीज़ें याद रखना। और जिसने भी आंसर दिया वेरी गुड। और आज का आंसर भी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और थोड़ा टैकल कीजिएगा आज का दिन और कल का दिन, बिकॉज अ, मैंने बताया आपके हिस्ट्री वाले टीचर की आज मैरिज है तो उसकी वजह से थोड़ा बिजी चल रहे हैं। और आपको प्रॉमिस करते हैं वीडियोज़ आपको अर्ली मॉर्निंग मिला करेगी, बिकॉज वो हमें भी पता है अच्छा टाइम होता है। ठीक है, thank you so much guys.